यह सीरीज की दूसरी वीडियो है। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना न भूलें, जिससे नई वीडियो तुरंत आपके मोबाइल पे चली जाए और आप इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए नई सीरीज दूसरी स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आज की सीरीज स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, एक जल ग्रहण क्षेत्र के दूरस्थ बिंदु से निर्गम मार्ग तक पहुंचने में जल को लगने वाला समय कहलाता है। Recession period, storage period, concentration period. तो हमारा आंसर जो है सी सही होगा, आंसर सी कंसंट्रेशन पीरियड। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन ये जो दिया है इसको आप लोग एक बार सर्च कर लीजिएगा। आयोग ने इसको जो है स्टार मार्क दिया है, ये क्वेश्चन आयोग स्टार मार्क दिया है। तो आप लोगों से अनुरोध है अगर इसका आंसर आप लोगों को मिले तो आप जो है कमेंट में इसको बताइए। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वायु क्षरण के समय अधिकतम मृदा कण इसके द्वारा गतिमान होते हैं। तो आप लोग जानते हैं जो maximum particle make performance motion through किसके द्वारा होता है, तो इसमें तीन प्रोसेस होते हैं। पहला जो होता है साल्टेशन, दूसरा सस्पेंशन और तीसरा सरफेस क्रीप। तो हमारा आंसर जो सही होगा इसमें साल्टेशन। हमारा आंसर इसमें कौन सा सही होगा? साल्टेशन। साल्टेशन इसमें 20 से 50 परसेंट जो है मृदा की मृदा का लॉस होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। परवलयाकार नाली का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, इसको भी आप लोग देख लीजिएगा, इसको भी आयोग ने जो है स्टार मार्क दिया है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ट्रैक्टर में डिफरेंशियल का कार्य होता है, ये तो आप लोग सभी लोग जानते होते होंगे। पहला ऑप्शन दिया है helps in turning the tractor, helps in moving surging of tractor forward, help in stopping of tractor, help in changing gear. तो डिफरेंशियल का काम आप जानते हैं कि ट्रैक्टर को जो है, ट्रैक्टर को रोकने, ट्रैक्टर को आगे बढ़ाने में सहायक, ट्रैक्टर को मोड़ने में सहायक। सबसे जो है हमारा सुटेबल आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ट्रैक्टर की ड्राबार अश्वशक्ति बढ़ाई जा सकती है। तो पहला दिया है by increasing the pull of drawbar, drawbar pull को बढ़ाकर, चालन गति को बढ़ा के, और अगला दिया है दोनों। तो हमारा आंसर जो है सी ऑप्शन सही होगा, दोनों के द्वारा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पेट्रोल इंजन इग्निशन तंत्र में कम वोल्टेज को इग्निशन कॉइल निम्नलिखित तक बढ़ा सकता है। तो अगर ये आप लोग पढ़े होंगे तो इसका आंसर डी होगा, बीस हज़ार वोल्टेज तक बढ़ाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। डीजल इंजन का संपीड़न अनुपात होता है, तो डीजल इंजन का संपीड़न अनुपात होता है बी चौदह से इक्कीस। इसी में अगर पेट्रोल का पूछ लिया जाए, पेट्रोल का तो आठ से दस अनुपात एक। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। डीजल तेल का कैलोरीफिक वैल्यू कितना होता है? तो अगर आप लोगों को पता होगा तो ठीक करिए, वरना मैं बता रहा हूँ ऑप्शन नंबर डी चौवालीस हज़ार दो सौ। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यूनिट ऑफ एनर्जी, ऊर्जा की इकाई क्या होती है? अगर आप लोगों को पता हो तो अपना आंसर लगाएं। इधर से बी ऑप्शन सही है, कैलोरी में। इंजन किसी भी दिशा में चल सकता है। इसमें आयोग ने थोड़ा इसमें सी दिया है, बट हमने किताब पढ़ा है तो उसमें दिया टू स्ट्रोक में जो है दोनों दिशाओं में कर सकता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ऑटो चक्र सं, सं, ऑटो चक्र संदर्भित है, तो इसमें आप बता सकते हैं stable volume cycle, pressure cycle, किसमें आप लोगों का जो है सही है। तो ये जो है स्टेबल वॉल्यूम साइकिल पे होता है ऑटो साइकिल, बी ऑप्शन सही है। अगले क्वेश्चन चलते हैं। स्टीम इंजन आर वाष्प इंजन होते हैं, तो अगर आप लोगों को पता होगा तो सही है, वरना option C external combustion engine बोलते हैं इसको। डीजल इंजन में उष्मा अंदर ली जाती है, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इसका आंसर नंबर ए होगा, at constant pressure and constant volume पे जो है रिजेक्शन करता है, और एट कांस्टेंट प्रेशर पे एनर्जी को अंदर लेता है और एट कांस्टेंट वॉल्यूम पे प्रेशर को एग्जिट करता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 49, हवा की विशिष्ट ऊष्मा का स्थिर आयतन एवं स्थिर दाब पर संबंध है। तो ये हमारा जो है आंसर सी हो जाएगा, constant volume less than constant pressure. अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ऑटो साइकिल की मानक वायु दक्षता निम्न सूत्र से प्रदर्शित की जाती है। तो इसका सूत्र अगर आप लोगों को नहीं मालूम होगा तो मैं बता रहा हूँ, option number B, efficiency equal to होता है one minus one by R to the power gamma minus one. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ऊष्मा एवं कार्य परस्पर परिवर्तनीय है, यह कथन कहलाता है। तो इसमें जो है इसमें दोनों होगा, first law of thermodynamic and Joule law. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कृषि कार्य में प्रति हेक्टेयर मानव जनसंख्या सबसे अधिक उपयोग में लगी है, तो आप लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से मालूम होगा, ऑप्शन हमें इंडिया में, इंडिया में जो है प्रति हेक्टेयर मानव जनसंख्या सबसे अधिक उपयोग में लाई जाती है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो इसका आंसर हमारा होगा मिक्स्ड एल्युमिनियम मेटल। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसका हमारा आंसर होगा mixed aluminium metal. Tractor engine में अत्यधिक प्रयुक्त होने वाला नाजल होता है, तो आप लोगों को ये तो अच्छे तरीके से मालूम होगा, option number B multi holed. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा है, एक इंजन में फ्लाई व्हील का उपयोग होता है, तो आपको अगर नहीं पता है तो option number A to maintain recommended speed. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ट्रैक्टर में बहुप्रचलित क्लच प्रयोग होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए होगा सही, मल्टी ग्रिडल टाइप बहुत तवे वाला। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा है, पेट्रोल फ्यूल की एंटी नॉक गुणवत्ता प्रदर्शित करता है, तो पेट्रोल का आप लोगों को अगर पता है तो सही, नहीं तो इसका ऑप्शन जो होगा cetane number, sorry octane number, cetane number होता है आपका डीजल का।
अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। छह सिलेंडर इंजन का दहन क्रम है, अगर आप लोगों को पता है तो ठीक, वरना ऑप्शन नंबर डी होगा चौदह छब्बीस पैंतीस। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बैटरी को रिचार्ज करना चाहिए जब इसके इलेक्ट्रोलाइट के विशिष्ट घनत्व का स्तर निम्न से कम हो जाता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए होगा एक दशमलव दो आठ एक। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हवा निकालने की प्रक्रिया की अक्सर आवश्यकता पड़ती है, तो इसमें जो है इस क्वेश्चन का आंसर बताएं। स्टीम इंजन, एक गैस इंजन, पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन। हवा निकालने की प्रक्रिया या ब्लीडिंग की आवश्यकता पड़ती है किसमें? डीजल इंजन में। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। डीजल इंजन ट्रैक्टर की उष्मीय थर्मल दक्षता होती है, तो इसकी होती है बत्तीस से अड़तीस। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा है सिक्सटी टू, ट्रैक्टर में इंजन नियंत्रण प्रणाली है, ट्रैक्टर में इंजन नियंत्रण प्रणाली है, तो इसमें जो है ये दोनों होगा, option number C, hit and miss and throttle. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। खेत में कार्य हेतु ट्रैक्टर के पिछले पहिए के टायरों में हवा का दबाव होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए होगा जीरो दशमलव आठ टू एक दशमलव दो किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मिट्टी पलट हल का वर्टिकल सेक्शन होता है, तो ऑप्शन नंबर ए होगा तीन से पाँच और हॉरिजॉन्टल होता है पाँच सेंटीमीटर। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। गनेल एक भाग होता है, गनेल भाग होता है हमारा मोल्ड बोर्ड का। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, कंबाइन हार्वेस्टर की दक्षता को प्रभावित करने वाला कारक है, तो यहाँ पे जो है उपरोक्त सभी हमारे सही होंगे। Speed of engine, moving speed, accommodation of cutter bar. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सामान्यतः मोवर कटर बार बनाता है लगभग 800 स्ट्रोक पर मिनट। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, मानक तवा हल में तवा के सहारे हेतु प्रयुक्त बियरिंग होती है, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, टेपर रोलर बियरिंग। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक कंबाइन हार्वेस्टर के थ्रेसिंग सिलेंडर का व्यास छप्पन सेंटीमीटर है, 800 चक्कर प्रति मिनट से घूम रहा है, इसकी परिधि चाल होगी, तो ऑप्शन नंबर बी होगा तेईस दशमलव चार छः। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक चार गुणे चालीस सेंटीमीटर माप के मिट्टी पलट हल का भार केंद्र उसके प्रथम कमिंग के फाल के बिंग बिंदु में निम्न दूरी पर होगा, तो इसका आंसर नंबर बी होगा अस्सी सेंटीमीटर। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कंबाइन हार्वेस्टर में रील इंडेक्स अधिकांश निम्न रेंज में होता है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक दशमलव दो पाँच टू वन पॉइंट फाइव। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मोअर कटर बार को उसके चालन की दिशा से जिस कोण पर रखते हैं वो है ऑप्शन नंबर बी अट्ठासी डिग्री। एक अल्परेट थ्रेसर को चलाया जाता है, ये तो सबको पता होगा, ए पेयर ऑफ ऑक्सीजन, एक जोड़ी बैलों द्वारा।
तो थैंक यू दोस्तों, ये आज की सीरीज़ थी। ऐसे ही सीरीज़ मैं हमेशा ही लाता रहूँगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें कि जब नई वीडियो आपके जो है मोबाइल पे आएगी तो आपका नोटिफिकेशन के तौर पे आपके मोबाइल पे आ जाएगी। और मैं ऐसी ही सीरीज़ जो है लगभग इस सीरीज़ में पाँच से आठ हज़ार क्वेश्चनों का संग्रह लेकर आ रहा हूँ। तो आप कोशिश करके जो है चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। थैंक यू दोस्तों।